दूर से देखने पर नजरें धोखा खा सकती हैं। ये असली परिंदे नहीं बलके गुबबारे हैं। स्कॉटलेंड के टेरी कुक गुबबारों से परिंदे बनाते हैं। आज वे एक नट है चिडिया बना रही है। मटीरियल है लेटेक्स एयर बलून्स। अलग रंग और आकारवाले। गुबबारों से कला। ये अलग है। कुक को भी अचानक ही इसका एसास हुआ। मैंने अपनी भती जी की बत्रडे पार्टी के लिए एक दो ऐसे गुबबारे बनाए और उसके बाद सोचा। वा, इनसे तो कुछ किया जा सकता है। मैं इसे हकीकत के करीब तो नहीं कहूँगा क्योंकि ये असली पंचियों जैसे नहीं दिखते। लेकिन कुक फिर भी बेहतरी नकल की कोशिश करते हैं। काम खत्म, अब पार की ओर। यहां वे अपने बलून बर्ड्स की तस्वीरे खीशते हैं। परिंदों के प्राकृतिक माहौल में। आज इस नट हैच के साथ। यह सब ही पेड की छाल में चोच गड़ा कर कीटों को निकालते हैं। यह तो बस रंग बिरंगी छोटी सी कूल चिडिया है। पेड की तने में उपर से नीचे की तरफ। आम तोर पर प्रकृति में नट हैच ऐसी ही दिखती है। और इसी अंदाज में टेरी कुक अपने बलून बर्ड को पेश करते हैं। बच्पन सही परिंदों से प्यार है। मैं उन पर मुग्द रहता हूँ। बहुत सारे जानवनों से महबत है लेकिन पंची खास हैं। पता नहीं क्यूं। कुक को सबसे ज़्यादा अस्थानिये परिंदे भाते हैं। फोटो शूट के बाद वे अपने बलून बर्ड को घर ले जाते हैं। वो प्रकृती को जरा भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। साओवास झाल अभब का